आपके अपने चैनल Jogi Sir Ki Pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
इस वीडियो में नाइन्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर फोर को स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण। अब हम सेकंड चैप्टर में पढ़ चुके हैं बहुपद के बारे में। वहाँ पे हमने चर और अचर मानों के बारे में पढ़ा था। चर और अचर संख्याएं कौन सी होती हैं, चर जो चेंज हो सकें, एक्स वाई जेड एक्सेट्रा, ये हमारे पास चर थी, और अचर सात पाँच जीरो माइनस चार, इनके बारे में हमने पढ़ा था। ठीक है, ये हमारे पास अचर हैं और इनके ऊपर संक्रियाओं से जोड़ घटा गुणा भाग से बने हुए पदों को हम क्या कहते हैं, बहुपद कहते थे। जैसे हमने कह दिया सेवन एक्स प्लस का फाइव, ये हमारा एक बहुपद है। मैंने उसमें पूरी डिटेल में आपको इंट्रोडक्शन में सारी चीज़ें करवाई हुई हैं। यहाँ पे बात कर रहे हैं हम दो चरों वाले, चर कौन से, एक्स वाई जेड, मतलब जिसमें दो चर हो, एक्स वाई हो, वाई जेड हो या एक्स जेड हो, जिसमें दो चर हो, रैखिक समीकरण होने चाहिए। रैखिक, वहाँ पे मैंने आप लोगों को रैखिक के बारे में बताया था, द्विघाती के बारे में बताया था, रैखिक, द्विघाती, त्रिघाती। रैखिक जिसमें घात एक हो, दो चर वाले और एक घात वाले। तो हमारे पास कैसी बनती है, जैसे seven x plus five y, और समीकरण की बात कर रहा है इज इक्वल टू नाइन। समीकरण कब बनता है, समीकरण जब यहाँ पे बराबर का निशान आ जाए तो ये हमारे पास क्या बनता है, एक समीकरण बनता है। ध्यान दें, हमारे पास x और y दो चर हैं, ठीक है, और समीकरण है। इनके बारे में ही हमने इस फोर्थ चैप्टर में पढ़ना है। क्लियर। अब अगर मैं आपको बताऊं जो स्टैंडर्ड इक्वेशन हमारे पास होती है वो होती है a x plus b y plus c is equal to zero, या फिर a x plus b y is equal to c, इसमें भी कर सकते हैं। स्टैंडर्ड इक्वेशन हम ये लेते हैं, बट इधर लेके जाएंगे तो बहुत सारी बुक्स में सिंपल ये भी लिखा मिल जाएगा a x plus b y is equal to c. इसके हिसाब से लेके जाओगे तो माइनस का होगा, लेकिन वैसे ही डायरेक्ट वो ना लिख के ये लिख देते हैं x plus b y is equal to c हो जाता है। ठीक है, यहाँ पे x का जो गुणांक है वो हमारे पास a है, इंग्लिश में इसको कोएफिशिएंट बोलते हैं, y का जो गुणांक है वो b है, और जो कांस्टेंट है हमारे पास जो अचर मान है वो हमारा क्या है, c है। तो इन मानों के बारे में हमें पता होना चाहिए। ठीक है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। चलिए अब हम यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या कहता है, एक नोटबुक की कीमत एक कलम की कीमत से दो गुनी है। एक नोटबुक की कीमत एक कलम की कीमत से, दो चीज़ें आ गई हमारे पास, एक नोटबुक आ गया, एक कलम आ गया। इस कथन को निरूपित करने के लिए दो चरों वाला एक रैखिक समीकरण लिखिए। चलिए सॉल्यूशन में हम माना कलम की कीमत, माना कलम की कीमत हमने क्या मान लिया, एक्स रुपीज मान लिया कि जो कलम है वो एक्स रुपए की आती है, और नोटबुक की कीमत हमने क्या मान ली, नोटबुक की कीमत वो हमने मान ली वाई रुपीज। सिंपल, ठीक है, अपनी तरफ से माना है। अब कंडीशन क्या कहता है, प्रश्नानुसार, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, नोटबुक की जो कीमत है वो कलम की कीमत से दोगुनी है, कलम की कीमत से, कलम की कीमत से दोगुनी है। अब मैं ये कहूँ आपको कि जो 20 है वो 10 का दुगना है, 20 जो है 10 का दुगना है। अगर मुझे बराबर बनाना है तो मैं छोटे वाले को ही गुणा करूंगा ना दो से। 20 10 का दुगना है तो बराबर बनाने के लिए छोटे को हमने दो से गुना किया। तो अब यहाँ पे इन्होंने क्या कहा, नोटबुक की जो कीमत है, नोटबुक की कीमत वो क्या है, दुगनी है किसकी कीमत का, कलम की कीमत का। ठीक है, क्या बन गया, इधर लेके आएंगे तो y minus two x is equal to zero. अच्छा, अगर आप इसको y मान लो, इसको x मान लो, तब हमारे पास हो सकता है बुक में आपको ऐसे माना हो, कलम की कीमत y होगी, नोटबुक की कीमत हमने x मान ली, तब क्या बन जाएगा हमारे पास, यहाँ पे x is equal to क्या बनेगा, टू वाई बनेगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने किसकी कीमत को क्या माना है। अगर आपने कलम की कीमत y मान ली, नोटबुक की कीमत अगर आप x मानते हो तो नोटबुक बराबर है कलम की कीमत का दुगना। फिर हमारे पास यहाँ पे क्या बन जाएगा, x माइनस टू वाई बराबर जीरो, या अकेला x बराबर टू वाई, y बराबर टू एक्स। यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि सर उत्तर में तो ये दिया हुआ है या ये दिया हुआ है, वो आप यहाँ पे क्या मान रहे हैं उसके ऊपर आपका आंसर डिपेंड करता है। ठीक है, तो देखा आपने, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।